Hello friends, welcome to FDSpharmacy। तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं Social Pharmacy का चैप्टर नंबर 4। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं जो है introduction to microbiology and common microorganisms. ठीक है, ये सारी चीज़ों को हम डिटेल में देखेंगे। और आज की क्लास 1 है, ठीक है, और क्लास 1 में आज हम Topics कवर करने वाले हैं, ये सारे Topics. ठीक है, देखिए हम Microbiology देखेंगे होता क्या है, और जो Communicable disease होती हैं उनको डिस्कस करेंगे, स्कोप देखेंगे माइक्रोबायो-, Microbiology का स्कोप क्या है, और Microorganisms देखेंगे और उनकी Classification देखेंगे, और Epidemiology देखेंगे, और introduction to some common related terms होते हैं उन्हें भी हम देखेंगे। ठीक है, और Communicable disease देखेंगे। ठीक है, और Classification देखेंगे Communicable disease किसके ऊपर बेस्ड ऑन कॉजेटिव एजेंट, यानी कौन सा एजेंट है उसके बेसिस पे हम देखेंगे, कॉजेटिव एजेंट के बेसिस पे। ठीक है, और ट्रांसमिशन मोड, यानी वो डिसीज है Communicable disease वो कैसे ट्रांसफर होती है उसके मोड पे भी हम Classification देखेंगे। ठीक है, अगर आप PDF Notes Download करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर से कर सकते हो, fdspharmacy.in से, और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, वहाँ से भी जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पे हम डेली बेस एमसीक्यू डालते हैं, उसकी क्या है आपको एग्जाम की प्रैक्टिस हो जाएगी। ठीक है, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए तो आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। पहले हम देखते हैं introduction to microbiology and common microorganisms. ठीक है, पहले हम देखें Microbiology का मतलब क्या है। ठीक है, the branch of life science involving the study of unicellular cellular cluster microorganisms is termed as microbiology. यानी लाइफ साइंस जो ब्रांच है लाइफ साइंस की, उसमें जो स्टडी करते हैं यूनिसेलुलर और सेलुलर क्लस्टर Microorganisms होते हैं उसे क्या बोलते हैं, उसे Microbiology बोलते हैं। यानी हम क्या है कि छोटे छोटे जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनकी स्टडी करते हैं सेलुलर लेवल पे, तो उसे हम क्या बोलेंगे, Microbiology बोलेंगे। ठीक है, एंड और जो स्पेशलिस्ट होते हैं Microbiology में उन्हें हम बोले, बोलते हैं माइक्रोबायोलॉजिस्ट। ठीक है, the specialist of the branch is known as microbiologist. ठीक है, thus microbiology is a specific area concurrent with the concurrented with the study of microbes. यानी एक ये स्पेसिफिक एरिया है जिसमें क्या है कि हम स्टडी ऑफ माइक्रोब्स करते हैं जो बहुत स्मॉल होते हैं, too small and can not be see with magnification, यानी उन्हें मैग्निफिकेशन से भी हम नहीं देख सकते हैं। ठीक है, उनकी स्टडी हम किसमें करते हैं, Microbiology में। ठीक है, the term microbiology was introduced by Louis Pasteur, यानी ये टर्म है जो, जो Microbiology किन साइंटिस्ट ने दिया था, लुइस पास्टर ने। ठीक है, ये आपको जरूर याद रखना, फिल इन द ब्लैंक्स में क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, और वो एक फ्रेंच केमिस्ट थे। ठीक है, तो अब तो पता चले Microbiology में एक सिंपल स्मॉल जो Microorganism होते हैं उनकी स्टडी करते हैं Microbiology में। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं स्कोप क्या है Microbiology का, यानी हम Microbiology जो है स्टडी करते हैं उसका स्कोप क्या है, उसका रिजल्ट लास्ट में क्या आएगा अगर हम Microbiology स्टडी करते हैं तो। ठीक है, तो प्रोडक्शन ऑफ एंटीबायोटिक, यानी हम ये तो पता है आप बिल्कुल सेलुलर लेवल पे स्टडी करोगे ऑर्गेनिजम्स की, तो स्टडी जैसे ही स्टडी करोगे तो उनकी एंटीबायोटिक बना सकते हो आप। ठीक है, जो भी प्रॉब्लम सॉल्विंग यानी डिसीज जो भी उनकी।
कम प्रिवेंट की जा सकती है, उसके लिए आप क्या करोगे, एंटीबायोटिक बना पाओगे, ठीक है। Production of enzymes, vaccines and bio surfactants and alcoholic and other pharmaceutical product, यानी अगर आप Microorganism की डिटेल में स्टडी करोगे तो आप एंजाइम्स बना, जो एंजाइम प्रोडक्शन हो रहे हैं उनकी आप देख पाओगे और वैक्सीन्स बना पाओगे और बायो सर्फेक्टेंट बना पाओगे, एल्कोहलिक बना पाओगे, ठीक है। और जो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट हैं वो बना पाओगे। क्यों? क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि कौन सी जो सेल, मतलब कौन से ऑर्गेनिज्म किसमें किल करने में काम आ रहा है, ठीक है, और उन्हें कैसे हम किल कर सकते हैं, ठीक है। और एक और है diagnosis of the disease and treatment, यानी हम डायग्नोसिस कर सकते हैं डिसीज को ट्रीटमेंट करने में भी, ठीक है, उसके लिए भी Microbiology स्टडी करते हैं, ठीक है। आइडेंटिफिकेशन ऑफ Microorganisms, यानी और जो Microorganisms होते हैं उनके आइडेंटिफिकेशन के लिए भी हम Microbiology में स्कोप है, ठीक है। हम जो Microorganisms होते हैं उनको आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं। हमने अगर माइक्रो, अब हम बात करने वाले हैं Microorganisms के बारे में, ठीक है। माइक्रोब्स या Microorganisms और दी माइक्रोस्कोपिक, या माइक्रोब्स की बात करें या Microorganisms की बात करें, ये माइक्रोस्कोपिक होते हैं। माइक्रोस्कोपिक यानी जो माइक्रोस्कोप से ही देखे जा सकते हैं, ठीक है, बहुत ही छोटे होते हैं, ठीक है। माइक्रोस का मतलब है स्मॉल और स्कोप इनका मतलब है टू सी, ठीक है, जो दिखने में छोटे होते हैं उन्हें बोलते हैं माइक्रोस्कोप, ठीक है। Independently living cells that are form colonies, यानी ये कॉलोनीज बनाते हैं, ठीक है, इंडिपेंडेंटली लिविंग सेल्स होते हैं, ठीक है। इसमें Microorganisms include a large and diverse group of microscopic organisms, यानी Microorganisms में लार्ज और diverse group of microscopic organisms होते हैं जो एग्जिस्ट करते हैं। सिंगल सेल भी होते हैं, कुछ क्लस्टर भी होते हैं, ठीक है, जैसे बैक्टीरिया हो गया, आर्केरिया हो गया, ठीक है, फंजाई, एल्गी, प्रोटोजोआ और हेलमिंथस, ठीक है, ये सारी चीजें होती हैं, ठीक है। और वायरस और दी माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स, यानी ये वायरस जो है ये माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स है बट not cellular, cellular नहीं होते हैं, ठीक है। और वहीं हम बात करें बैक्टीरिया आर्केरिया के बारे में तो ये क्लासिफ-, क्लासिफाइड है किसमें, प्रोटो, प्रोकैरियोटिक में, ठीक है। और वहीं हम बात करें प्रोटोजो और हेलमिंथस के, दे और यूकैरियोटिक, ये होते हैं यूकैरियोटिक, ठीक है। They are extremely distributed in the nature, यानी ये एक्सट्रीमली बहुत ही ज़्यादा की तादाद में ये डिस्ट्रीब्यूट है नेचर में। लेकिन हम वहीं बात करें तो सम Microorganisms are beneficial to life, यानी कुछ Microorganisms ऐसे होते हैं जिसे बेनिफिट मिलता है लाइफ को, ठीक है, यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म हो उनको बेनिफिट मिलता है, लेकिन वहीं पे कुछ हार्मफुल होते हैं। जैसे हम बेनिफिट की बात करें तो आपने कर्ड देखा होगा, कर्ड यानी मिल, दही, ठीक है। तो आपने दही जो बनता है उसमें पहले हम कुछ थोड़ा दही डालना पड़ता है दूध में, तो उससे क्या होता है वो कर्ड बन जाता है। तो वो जो डालते हैं वो होता है लैक्टोबैसिलस, ठीक है। लैक्टोबैसिलस भी एक Microorganism है, लेकिन ये क्या है, ये बेनिफिशियल है लाइफ के लिए, ठीक है। ऐसे ही कुछ हार्मफुल होते हैं और, ठीक है। अब हम देखेंगे Classification, ठीक है। तो बैक Classification देखा जाए Microorganism तो कुछ बैक्टीरिया होते हैं, कुछ वायरस होते हैं, कुछ एल्गी होते हैं, कुछ फंजाई, कुछ प्रोटोजोआ, ठीक है। जैसे हम बात करें Microorganism की तो इसमें बैक्टीरिया में पाए जाते हैं, फंजाई भी और प्रोटोजोआ और एल्गी और एक और होते हैं वायरस, ठीक है। ये पांच पाँच क्लासेस में ये क्लासीफाई किया गया है, ठीक है।
नेक्स्ट अब देखते हैं हम Epidemiology. Epidemiology का मतलब ये है कि to this study of the distribution and determination of health state and event in the specific population. यानी एक स्पेसिफिक, जैसे हमने पर्टिकुलर इतना एरिया लिया तो उसमें हमें स्टडी करनी है पॉपुलेशन कितनी है, उसके हेल्थ स्टेट क्या क्या है और हेल्थ प्रॉब्लम्स क्या है, उसे हम क्या बोलेंगे, Epidemiology. Epidemiology का मतलब सिंपल वर्ड ये है, एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन में उनकी जो हेल्थ स्टेट है उसकी जो है स्टडी करना और डिटर्मिनेशन करना, ठीक है, उसे ही बोलेंगे हम क्या बोलेंगे, Epidemiology, ठीक है। देखिए अगर डेफिनेशन लिखना हो तो this study of the distribution and determination of health state, ठीक है, हेल्थ स्टेट को और इवेंट इन स्पेसिफिक पॉपुलेशन में, and application of control health programme is termed as epidemiology, ठीक है। और एप्लीकेशन कहाँ कहाँ करते हैं Epidemiology की, to study history of disease, यानी उनकी जो डिसीज की जो हिस्ट्री होती है उसको स्टडी करने के लिए हम देखते हैं, Epidemiology करते हैं, ठीक है। और कम्युनिटी जो डायग्नोसिस होते हैं उनको भी देख। और थर्ड पॉइंट की बात करें तो look at risk of individual has the affect group और पॉपुलेशन, यानी इससे रिस्क पता चल जाता है कि इंडिविजुअल को ये इफेक्ट करता है या ग्रुप ऑफ पीपल को इफेक्ट करता है, ठीक है। और असाइनमेंट, एवोल्यूशन और रिसर्च भी की जा सकती है, ठीक है, इससे अगर हम Epidemiology देखते हैं तो, ठीक है। कंप्लीटिंग द क्लिनिकल पिक्चर, यानी क्लिनिकल पिक्चर कंप्लीट कर सकते, ठीक है। और determine the cause and causes and source of disease, ठीक है, यानी हम डिटरमाइन कर सकते हैं कि कॉज क्या है और सोर्स ऑफ डिसीज क्या है, ठीक है, Epidemiology से, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं, अब हम देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट रिलेटेड टर्म्स जो जो कि हमें पढ़ने हैं, ठीक है, इसमें, ठीक है। पहले हम देखते हैं एपिडेमिक क्या होता है, ये आपने जरूर जो कोरोना का टाइम हो उसमें जरूर सुने होंगे, ठीक है। एपिडेमिक का मतलब है it terms to an increase often sudden in number of cases of disease above what is normally accepted in the population in that area, यानी एपिडेमिक वो हमने पर्टिकुलर इतना एरिया लिया, ठीक है, उसमें हमने सोचा था कि हमें दो दो टू हंड्रेड कोरोना के केसेस मिलेंगे, लेकिन हमने क्या देखा वहाँ पे टू हंड्रेड की जगह पे थ्री हंड्रेड मिले, तो इसे क्या बोलेंगे, एपिडेमिक बोलेंगे, ठीक है। हमने जितना अज्यूम किया था उससे भी ज़्यादा जो है वो फैल रहा है, ठीक है, जो भी डिसीज है वो फैल रही है, उसके केसेस बढ़ रहे हैं, तो उसे हम क्या बोलेंगे, एपिडेमिक बोलेंगे, ठीक है। क्वेश्चन आएगा फिल द ब्लैंक्स में भी आ सकता है और डेफिनेशन में भी पूछ सकते हैं। तो एपिडेमिक क्या है, it refers to an increase of an sudden, यानी एकदम इंक्रीज हो जाना in the number of cases disease above what is normally accepted in the population in that area, यानी हमने जो अनुमान लगाया था उससे भी अगर एकदम ज्यादा हो गई केसेस तो उसे हम बोलेंगे एपिडेमिक। बात करते हैं पेंडेमिक की, तो pandemic is a disease outbreak that spread across the country और continent, it affected more people, take more life than a epidemic, तो उसे हम बोलेंगे पेंडेमिक। पेंडेमिक का मतलब ये है कोई भी डिसीज आउटब्रेक यानी स्प्रेड हो रही हो across to country to country, यानी पूरे कंट्री में पूरे कंटिनेंट में फैल गई हो, तो उसे हम बोलेंगे पेंडेमिक। यानी जैसे अब ये कोरोना केस आया था ये पेंडेमिक था, क्यों? क्योंकि ये पूरे ही कंट्री में फैल गया था, ठीक है, इसलिए बोलते हैं, ठीक है।
ठीक है। तो ये क्या होता है, ये पेंडेमिक होता है। पेंडेमिक का मतलब पूरे अक्रॉस द कंट्री अगर कोई भी डिसीज स्प्रेड हो जाती है उसे हम बोलेंगे पेंडेमिक है, ठीक है। जैसे अब कोरोना को बोला गया था, ठीक है। एपिडर्मिक हो गया, पेंडेमिक हो गया। अब हम देखें एंडेमिक। एंडेमिक का मतलब क्या है वो हम देखेंगे, ठीक है। In epidemiology and infection is said to be endemic in a population when the infected is continuously maintained at the baseline level is geographical area without external input। यानी एंडेमिक वो है अगर हम पर्टिकुलर एरिया में देखें तो जो केसेस हैं वो उतने ही रहे, यानी जो डिसीज है वो ज़्यादा फैले नहीं, यानी एक बेस लाइन मेंटेन कर रखी है तो उसे हम बोलेंगे एंडेमिक, ठीक है। एंडेमिक का मतलब अब तो समझ गए। यानी एपिडेमिक का मतलब ये होता है कि हमने अज्यूम किया था कि इतने पॉपुलेशन में इतने केसेस निकलेंगे, लेकिन उससे भी ज़्यादा केसेस आएंगे तो उसे हम क्या बोलेंगे, एपिडेमिक। और एंडेमिक का मतलब ये है कि हमने जो पर्टिकुलर एरिया में केसेस हैं वो एक बेस लाइन मेंटेन करे हुए हैं, यानी अगर 200 केसेस हैं तो 200 ही केसेस हैं, एक बेस लाइन मेंटेन करे हुए हैं, तो उसे हम क्या बोलेंगे, एंडेमिक बोलेंगे, ठीक है। तो देखिए, an infection is said to be endemic in a population when infection is constantly maintained at the baseline level, यानी वो एक बेसलाइन बनाए हुए हैं एक जियोग्राफिकल पर्टिकुलर एरिया में विदाउट एक्सटर्नल इनपुट्स, ठीक है। अब हम देखते हैं मोड ऑफ ट्रांसमिशन, ठीक है। It refers to how an infection agent also called pathogens, यानी इन्फेक्शन एजेंट्स या pathogen can be transfer from one person to another person. कैसे ट्रांसफर हो रहे हैं, ऑब्जेक्ट से, एनिमल से या अनदर चीज़ों से, ठीक है। जैसे वायरस हो गए, बैक्टीरिया, पैरासाइट्स और fungi can be spreaded infection disease, ठीक है। ये सारे इन्फेक्शन डिसीज हैं जो स्प्रेड करते हैं, ठीक है। मोड आप समझिए इजीली, यानी वो कैसे ट्रांसफर हो रही है जो भी डिसीज है और जो पैथोजेंस हैं, जो इन्फेक्शन एजेंट्स हैं, वो कैसे ट्रांसफर हो रहे हैं एक पर्सन टू दूसरे पर्सन के बॉडी में, ठीक है। अब बात करते हैं क्वारंटाइन की। तो क्वारंटाइन का मतलब क्या है, ये आपने भी ये भी वर्ड कोविड के टाइम पे ही सुना होगा, उससे पहले आपको भी नहीं पता था, ठीक है। इट रिफर टू स्टेट या पीरियड या place of isolation in which people और animal that have arrival for elsewhere और बीन एक्सपोज टू इन्फेक्शन और कंजेशन डिसीज और प्लेस, यानी ये एक ऐसी प्लेस होती है या प्लेस होती है जिसमें पीरियड ऑफ टाइम के लिए किसी भी पेशेंट को रखा जाता है, ठीक है, आइसोलेट किया जाता है, इसे प्लेस ऑफ आइसोलेट बोलते हैं, जिसमें क्या है जो आइसोलेटेड पेशेंट है उसको रखा जाता है, ठीक है, क्वारंटाइन में, ठीक है। पीपल्स हो गए चाहे एनिमल्स हो गए, ठीक है, उसे हम बोलेंगे क्वारंटाइन। हम वहीं पे अब बात करें आइसोलेशन की, तो आइसोलेशन का मतलब होता है कि कोई भी जो सिक पर्सन होता है, यानी जो डिसीज, यानी जो पेशेंट है उसको अलग रखे, यानी सारे जो पीपल्स होते हैं उनसे अलग रखें, ठीक है, उसे हम बोलेंगे आइसोलेशन, ठीक है। With a congestion disease from those not sick, यानी और कोई भी उससे पीड़ित नहीं हो पाए, यानी और किसी को भी वो नहीं हो पाए डिसीज, ठीक है। Hospital use isolated for the patient who have known infection disease, यानी हॉस्पिटल में आइसोलेट किया जाता है पेशेंट को जिनको इन्फेक्शन डिसीज होती है, ठीक है। That can be spread easily to others, उसकी वजह से क्यों करते हैं, क्योंकि वो इजीली स्प्रेड हो जाती है अदर मतलब और लोगों को भी वो इजीली स्प्रेड हो जाती है, इसलिए आइसोलेट करते हैं, ठीक है। आइसोलेट का मतलब तो समझ गए, यानी जो भी पेशेंट मरीज होता है, जो पेशेंट होता है उन्हें आइसोलेट किया जाता है, ठीक है। और क्वारंटाइन का मतलब एक पीरियड ऑफ टाइम है या स्टेज है जिसमें हम आइसोलेटेड पर्सन को रखते हैं, जैसे चौदह दिन हो गए, सात दिन हो गए, ठीक है। अब देखते हैं इंक्यूबेशन पीरियड, ठीक है। इंक्यूबेशन पीरियड मतलब ये है कि it is the time from infection to illness onset, ठीक है। Incubation period of directly transmitted infection disease is essential to determine the time period required for monitoring and restricting the movement of health individual, ठीक है। यानी इंक्यूबेशन का पीरियड मतलब ये है कि हमें डिसीज कब हुई है, यानी हमें जो हमारा पैथोजन है और जो इन्फेक्शन एजेंट है वो कब कब मतलब हमारे बॉडी में आया है और वो अपने सिम्टम्स कब दिखा रहा है, उस पीरियड के बीच में बोलेंगे हम इंक्यूबेशन पीरियड, ठीक है। इंक्यूबेशन पीरियड बोलते हैं, ठीक है। वो कब तक ठीक हो पाएगा, जैसे कोविड का था वन टू फोर्टीन डेज लेता है, ठीक है, वन टू फोर्टीन डेज, उसके बाद वो सही हो जाता है, तो उसे हम इसी पीरियड को हम क्या बोलेंगे, इंक्यूबेशन पीरियड बोलेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं कॉन्ट्रैक्ट ट्रैकिंग। कॉन्ट्रैक्ट ट्रैकिंग की मतलब ये है कि हम ये देख रहे हैं कि जो भी डिसीज एक पेशेंट के अंदर आई है वो किस किन के द्वारा आई गई है, तो और वहां से हम इनके द्वारा आई गई थी उसे हम बोलेंगे कॉन्ट्रैक्ट ट्रैकिंग, ठीक है। In this process of identification, assessment and managing people who have been exposed to disease to prevent onward transmission, यानी प्रिवेंट करने के लिए और भी ज़्यादा ट्रांसमिशन को प्रिवेंट करने के लिए कॉन्टैक्ट ट्रैकिंग की जाती है, ठीक है। आइडेंटिफिकेशन की जाती है कि आपको ये डिसीज कहाँ से हुई है और उनको कहाँ से हुई थी, उससे क्या है कि आप एक ट्रांस जो उसकी ट्रांसमिशन है उसको कम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ टर्म्स है आपने देख लिए, ठीक है। ये इसमें से भी क्वेश्चन आते हैं, आपको पक्का पूछा जाएगा, डेफिनेशन पूछी जाती है इनकी एग्जाम में, जो फर्स्ट ईयर का एग्जाम होगा उसमें, ठीक है। अब हम बात करते हैं Communicable disease क्या होते हैं, ठीक है। Communicable disease और also known as infectious disease, यानी Communicable disease वो होते हैं, इन्हें हम और भी क्या बोल सकते हैं, इन्फेक्शियस डिसीज भी बोल सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन आ सकता है कि Communicable disease को और भी हम क्या बोल सकते हैं, तो उनको बोल सकते हैं हम इन्फेक्शियस डिसीज, ठीक है। This spread from one person to another, ये एक पर्सन से दूसरे पर्सन के बीच में स्प्रेड होती है, ठीक है। As a healthy person may catch in form of infected person, यानी एक हेल्थी पर्सन कैच कर सकता है कहाँ से, एक इन्फेक्टेड पर्सन से, ठीक है। A disease is said to be communicable if this spread from one person to another person. हम एक डिसीज को Communicable बोल सकते हैं जब वो स्प्रेड हो रही हो एक पर्सन से दूसरे पर्सन के बीच में, ठीक है। अगर कोई भी डिसीज एक पर्सन से दूसरे पर्सन के बीच में स्प्रेड हो रही है, क्या बोलेंगे, Communicable disease बोलेंगे, ठीक है। Communicable disease spread through air से भी हो सकती है, वाटर से भी हो सकती है, फूड से भी हो सकती है और डायरेक्ट कॉन्टेक्ट से भी हो सकती है, ठीक है। यानी ये चार तरीकों से भी हो सकती है Communicable disease. Communicable disease का मतलब ये है इजीली ट्रांसफर हो जाए, तो वो ट्रांसफर किससे हो सकती है, जैसे आ, मतलब दूसरे को भी स्प्रेड हो जाए, ठीक है, जैसे एयर से हो सकती है, वाटर से हो सकती है, फूड से हो सकती है, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट से हो सकती है, ठीक है। Communicable disease और transmissible from one person to animal to to another, यानी जो Communicable disease होती है ये ट्रांसमिबल होती है एक पर्सन से दूसरे पर्सन के बीच में और एक दूसरे एनिमल के बीच में भी और एक पर्सन टू एनिमल के बीच में भी, ठीक है। The disease में spread directly via another species, यानी ये डिसीज जो है स्प्रेड हो सकती है डायरेक्टली वाया अनदर स्पीसीज से भी, जैसे वेक्टर के द्वारा, वाया एनवायरनमेंट के द्वारा भी ये ट्रांसफर हो सकती है, ठीक है। अब Communicable disease का मतलब समझिए, इन्फेक्शियस डिसीज जो इजीली स्प्रेड हो जाती है उन्हें हम बोलते हैं Communicable disease, ठीक है। आगे हम देखते हैं, अब Classification की बात करें तो Communicable disease को तो दो तरीके से क्लासीफाई किया गया है, एक है बेस्ड ऑन कॉस्टिव एजेंट और बेस्ड ऑन ट्रांसमिशन, यानी वो कैसे ट्रांसफर होती है, ठीक है, एक दूसरे के बीच में, ठीक है। तो बेस्ड ऑन कॉस्टिव एजेंट देखें तो कुछ बैक्टीरियल डिसीज होते हैं, जैसे डिप्थीरिया हो गया, टिटनेस हो गया, टाइफॉइड हो गया, ट्यूबरक्लोसिस, क्लोरा, ठीक है। ये क्या है, ये बैक्टीरियल डिसीज है। ये हम कॉस्टिव एजेंट की बात कौन होता है, बैक्टीरिया होता है कॉस्टिव एजेंट, ठीक है। अब हम बात करें वायरल डिसीज की तो इसमें मम्स आते हैं, मील्स आते हैं, polio, small pox, chicken pox, rabies, ठीक है। ये सारे डिसीज क्या हैं, ये वायरल डिसीज हैं, ये वायरस से होती हैं, ठीक है। अब बात करें प्रोटोजोआ डिसीज की तो ये मलेरिया हो गया, एम्बसिस हो गए, ठीक है, काला आजार हो गया, ठीक है, स्लीपिंग सिकनेस, ये क्या है, प्रोटोजोआ डिसीज है। ये किन की वजह से होती है, ये प्रोटोजोआ की वजह से होती है, ठीक है। अब बात करें हेलमिंथिसिस डिसीज की तो इसमें फ्लायरसिस आती है, ठीक है, टाइक्रोनोसिस आती है, लीवर रूट आती है, ठीक है, टेरेनसिस आती है, ठीक है, एस्केरिस आती है, ठीक है, एक्सेट्रा। ये सारी चीजें इस किस में आती हैं, ये आती है हेलमिंथिसिस डिसीज में, ठीक है। और वहीं पे हम बात करें फंगल डिसीज की तो रिंग वॉर्म हो गए, एर्थलेसिस फुट हो गई, ठीक है, एर्थलीट फुट हो गई, ठीक है। अब हम बात करें रिकेट डिसीज की, रिकेडियल डिसीज की तो उसमें हो गया टाइफस फीवर हो गया, ठीक है, और ट्रैकिया फीवर हो गया, ठीक है, क्यू फीवर हो गया, ठीक है, रॉकी माउंटेन स्पॉटेड फीवर हो गया, ठीक है। ये सारे किसमें आते हैं, रिकेटियल डिसीज में, ठीक है। अब हम बात करें स्पायरोकेटियल डिसीज की तो इसमें सेलेब्स आते हैं, ठीक है, स्पायरोकेटियल डिसीज, ठीक है। आगे हम देखते हैं, अब अब देखते हैं बेस्ड ऑन ट्रांसमिशन मोड, यानी जो ट्रांसफर वो बेस्ड ऑन ट्रांसमिशन, यानी जो डिसीज है वो कैसे ट्रांसमिशन होती है, ठीक है। पहले हम देखते हैं Communicable disease. Communicable disease और फॉलोइंग टाइप्स, इसमें यानी ये इस, इन तरीके को होते हैं। एक होते हैं कॉन्जेस्नियस डिसीज, यानी in this disease the healthy person get infected by the physical contact with the infected area, यानी कॉन्जेस्नियस डिसीज वो होती हैं जो इन्फेक्टेड एरिया, यानी एक पर्सन से दूसरे पर्सन के कॉन्टेक्ट आने के बीच में ही वो ट्रांसफर हो जाती हैं, ठीक है, यानी स्प्रेड हो जाती हैं फिजिकल कॉन्टेक्ट, तो उसे हम बोलेंगे कॉन्जेस्नियस डिसीज, ठीक है। एग्जांपल की बात करें तो मील्स हो गए, चिकन पॉक्स हो गए, स्मॉल एसटीडी और लेप्रोसी, ठीक है। ये सारे डिसीज है। ये क्या है, एक फिजिकल कॉन्टेक्ट करते ही दूसरे पर्सन से ये ट्रांसफर हो जाती है, ठीक है। अब हम बात करें नॉन कंटिन्यूस डिसीज की, यानी in this disease healthy person get infected on coming in contact with the infected food, water या एयर, यानी इसमें क्या होता है कि हम किसी से फिजिकल कॉन्टेक्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन इसमें कैसे इन्फेक्ट हो रहे हैं, जो भी फूड है, इन्फेक्टेड फूड है या वाटर है, एयर है, उसके द्वारा अगर हमें डिसीज स्प्रेड हो रही है या हमें भी डिसीज हो रही है तो उसे हम क्या बोलेंगे, नॉन कंटेजियस डिसीज, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल की बात करें क्लोरा टू, तो आपने कॉन्टेजियस डिसीज देख ली, नॉन कंटेजियस डिसीज भी देख ली, ठीक है। इसके चिकन पॉक्स आता है, मील्स आते हैं, ठीक है। वहीं पे हम बात करें क्लोरा और ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है।
तो आज के क्लास में हमने क्या क्या देखा, आ, सबसे पहले Microorganisms और Communicable disease देखे, ठीक है। Microorganism देखा, Classification, Epidemiology दिखा और introduction to some Microorganisms, ठीक है, ये देखिए, ठीक है। अगर आप पीडीएफ नोट डाउनलोड करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर से कर सकते हो fdspharmacy dot in से, और वीडियो क्लासेस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पे हम डेली बेस एमसीक्यू डालते हैं, उसके क्या है आपको एग्जाम की प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। लाइक करें, शेयर करें अपने फार्मेसी फ्रेंड्स में और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching the video.